नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आज हेमंत सरकार की सौ यात्रा निकालेगी भाजपा। सत्ता संरक्षित भ्रष्टाचार के खिलाफ प्रदेश भाजपा आज जिला मुख्यालयों में राज्य की हेमंत सोरेन सरकार की सौ यात्रा निकाल रही है। शाम पाँच बजे सभी जिलों में पुतला दहन का कार्यक्रम निर्धारित किया गया है। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश महामंत्री आदित्य साहू ने बताया कि प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश के निर्देशानुसार रविवार 8 मई को Jharkhand के सभी जिला मुख्यालयों में पार्टी कार्यकर्ताओं द्वारा Jharkhand मुक्ति मोर्चा की अगुवाई वाली गठबंधन सरकार की सौ यात्रा निकाली जा रही है। बता दें, भाजपा ने एक बार फिर से Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को निशाने पर लिया है। प्रदेश भाजपा अध्यक्ष और राज्यसभा सदस्य दीपक प्रकाश ने राज्य सरकार पर हमला बोलते हुए कहा है कि भ्रष्टाचारियों पर ईडी की छापेमारी से हेमंत सोरेन सरकार बुरी तरह बौखला गई है। रसोई गैस सिलेंडर पचास रुपया महंगा। रांची में घरेलू गैस सिलेंडर की कीमतों में शनिवार से पचास रुपये का इजाफा हो गया है। दाम बढ़ने के साथ ही अब रांची में चौदह पॉइंट दो किलो वाला घरेलू गैस सिलेंडर के लिए लोगों को एक हज़ार सात की जगह पर एक हज़ार संतावन रुपये चुकाने होंगे। इससे पहले एक मई को कमर्शियल गैस सिलेंडर की कीमतों में एक सौ तीन रुपया पचास पैसा की बढ़ोतरी की गई थी। हालांकि उस समय घरेलू गैस सिलेंडर में किसी तरह का इजाफा नहीं किया गया था। इससे पहले घरेलू गैस सिलेंडर के दाम 22 मार्च को पचास रुपये बढ़ाए गए थे। भ्रष्टाचारियों के साथ खड़े हैं मुख्यमंत्री बीजेपी। Jharkhand में ईडी की रेड को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा गीदड़भभकी बताए जाने पर बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने पलटवार किया है। दीपक प्रकाश ने कहा है कि ये भ्रष्टाचारियों को बढ़ावा देने वाला बयान है। जब जब कांग्रेस के साथ राज्य में यूपीए की सरकार बनी है, इसी तरह भ्रष्टाचारियों को बढ़ावा मिला है। बीजेपी ने पूरे प्रकरण की जांच सीबीआई से कराने की मांग की है या फिर नैतिकता के आधार पर इस्तीफा देना चाहिए। जनता की गाढ़ी कमाई को लूटने वाले नेताओं, नौकरशाहों के खिलाफ बीजेपी लगातार आवाज उठाती रहेगी। जैविक खेती से श्रीलंका में भूखमरी की स्थिति। श्रीलंका में जैविक खेती को बड़े पैमाने पर प्रोत्साहित किया गया है। उर्वरक के इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगाया गया। इसके सकारात्मक पक्ष उभर कर सामने आए, लेकिन इस प्रयोग ने श्रीलंका के सामने भूखमरी की समस्या पैदा कर दी है। अनाज का उत्पादन कम हुआ और भोजन की कमी हो गई। अनाज के लिए श्रीलंका को बड़े पैमाने पर दूसरे देशों पर निर्भर रहना पड़ा। ये बातें एचएसबीसी भारत व श्रीलंका के अर्थशास्त्री आयुषी चौधरी ने कही। वे जमशेदपुर के एक्सएलआरआई में एक्सपीजीडीएम की ओर से श्रीलंका में संकट की स्थिति क्यों उत्पन्न हुई, साथ ही इससे भारत को क्या सबक लेनी चाहिए विषय पर आयोजित पैनल डिस्कशन में बतौर मुख्य वक्ता बोल रही थी।
पूजा सिंघल मामले की सीबीआई कर सकती है जांच। मनरेगा घोटाला में दो दिनों तक Jharkhand के वरिष्ठ आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल व उनके सहयोगियों के यहां प्रवर्तन निदेशालय ने दो दिनों तक छापेमारी की। छापेमारी में जांच एजेंसी को इस बात का संकेत मिल गया है कि खान सचिव ने जिलों में उपायुक्त रहने के दौरान कई अनियमितताएं की। ईडी की छापेमारी में यह स्पष्ट हुआ है कि पद का दुरुपयोग कर आय से अधिक संपत्ति बनाने से संबंधित मामला भी सामने आ रहा है। आईएएस पूजा सिंघल के मामले को भ्रष्टाचार के एंगल पर भी जांचने की आवश्यकता है। इसे देखते हुए ईडी ने सीबीआई मुख्यालय से इस संबंध में पत्राचार किया है और अनुशंसा की है कि इस पूरे प्रकरण की जांच सीबीआई की भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की टीम करेगी तो कई और खुलासे होंगे। रांची के कई हॉस्पिटल क्लिनिक को तत्काल काम रोकने का निर्देश। रांची के सिविल सर्जन ने शनिवार को दो निजी स्वास्थ्य संस्थानों सौर्य सयोर डायग्नोस्टिक सेंटर बुढ़मू चौक व साई सेवा सदन राय में छापा मारा। जांच में दोनों संस्थानों का रजिस्ट्रेशन फेल मिलने पर 48 घंटे में स्पष्टीकरण देने को कहा गया। मछली मारने कुएं में उतरे दो युवकों की मौत। पलामू जिले के मेदिनीनगर सदर थाना क्षेत्र के भूसी गांव में मछली मारने के लिए कुआं में उतरे एक युवक की मौत हो गई। उसे बचाने के लिए कुआं में गए दूसरे युवक की भी मौत हो गई। सूचना मिलते ही गांव के लोग कुएं पर पहुंचे। इसके बाद पुलिस को इस मामले की जानकारी दी गई। ग्रामीणों के सहयोग से दोनों शवों को कुएं से बाहर निकाला गया। पोस्टमार्टम के बाद दोनों शवों को उनके परिजनों को सौंप दिया गया। ऐसी आशंका है कि कुएं में जहरीली गैस से उनकी मौत हुई है। गुमला में चौदह मजदूरों से लूटा मोबाइल। गुमला में भरनो थाना क्षेत्र के महुगांव स्थित पारस नदी में करोड़ों की लागत से पुल निर्माण कराया जा रहा है। बीती रात 12 बजे सात से आठ की संख्या में आए अज्ञात हथियारबंद अपराधियों ने सो रहे कुल चौदह मजदूरों से धक्का मुक्की कर मोबाइल लूट लिया। लूटपाट के बाद निर्माण कार्य बंद करने की भी धमकी दिया है। शनिवार की सुबह घटना की सूचना पर भरनो थाना प्रभारी मऊगांव पहुंचे और मजदूरों से घटना की जानकारी लिया। पुलिस घटनास्थल पहुंचकर मामले की जांच में जुट गई है। अभी तक थाना में इस घटना को लेकर ठेकेदार के द्वारा प्राथमिकी दर्ज नहीं कराई गई है। गढ़वा में अवैध हर्बल हेयर ऑयल व शैम्पू निर्माण। राज्य औषधि निदेशालय नामकुम रांची की टीम ने छापेमारी कर गढ़वा थाना क्षेत्र के नवादा गांव के बिरसा नगर टोला तथा मझियाव थाना क्षेत्र के मझियाव कला में शुक्रवार को छापेमारी कर दिलीप विश्वकर्मा द्वारा अवैध हर्बल केयर ऑयल के निर्माण किए जाने पर पर्दाफाश किया है। वहीं नवादा के बिरसा नगर में बजील नामक हर्बल हेयर ऑयल के अलावा शैम्पू का भी निर्माण किया जा रहा था, जबकि इसी मकान से सटे दिलीप विश्वकर्मा के रिश्तेदार के घर में आयुर्वेदिक व अंग्रेजी दवाओं का अवैध स्टॉक भी बरामद हुआ है।
आईएएस अफसरों पर टेंडर घोटाला का आरोप। Jharkhand हाई कोर्ट में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के खिलाफ दाखिल याचिका में प्रार्थी की ओर से पूरक शपथ पत्र दाखिल किया गया है। इस याचिका में कहा गया है कि जब हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री बने थे तो उन्होंने पथ निर्माण विभाग और जल संसाधन में पिछले पाँच सालों में होने वाले टेंडर और शेड्यूल ऑफ रेट की जांच के लिए एक उच्च स्तरीय कमेटी बनाई थी। इसमें सचिव स्तर के अधिकारी सदस्य थे, लेकिन अभी तक कमेटी ने कोई जांच रिपोर्ट नहीं दी है। प्रार्थी ने आरोप लगाया है कि आईएएस पूजा सिंघल और सुनील कुमार सहित अन्य आईएएस अधिकारी हैं जो अपने अपने विभागों में होने वाले टेंडर में बड़ा घोटाला किया है। धन्यवाद।